नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमने बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो सेकंड पेपर होता है, जो कि आपको मेरिट लिस्ट में महत्वपूर्ण होगा, उसका हमने मॉडल पेपर शुरू कर दिया है। तो हमने जो मॉडल पेपर शुरू किया है वो दृष्टि से शुरू किया है, ध्यान रखिएगा। बाकी मार्केट में बहुत से मॉडल पेपर पड़े हुए हैं, लेकिन हमने यूट्यूब पर देखा तो ज़्यादातर वो बुकें जो थी वो प्रैक्टिस सेट जो है यूट्यूब पर कराया जा रहा था, जैसे यूडिटेरिया हो गया, रुकमणी हो गया, मतलब बहुत सी प्रैक्टिस सेट है वो यूट्यूब पर वीडियो पड़ी हुई है, आप उन चीज़ों को देख लीजिएगा। मैंने ये सोचा कि जब हर चीज़ यूट्यूब पर पड़ा है तो हम दृष्टि का क्यों ना करा दें, दृष्टि का जो है यूट्यूब पर वीडियो जो है प्रैक्टिस सेट नहीं पड़ा था। तो हमने bpsc से रिलेटेड प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो सेकंड पेपर होता है, सामाजिक से रिलेटेड होगा, स्टैटिक जीके से रिलेटेड, उससे आज का प्रैक्टिस सेट हम आज कराने वाले हैं, वो हमारा प्रैक्टिस सेट पहला है। तो ध्यान रखिएगा, ये पहला प्रैक्टिस सेट है और दृष्टि से प्रैक्टिस सेट है। बाकी सभी वीडियो जो भी यूट्यूब पर पड़ी होंगी, जो भी प्रैक्टिस सेट जिस भी पब्लिकेशन की कराई जा रही होगी बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड, उन सभी प्रैक्टिस सेट को कर लीजिएगा, साथ ही साथ इस दृष्टि का भी कर लीजिएगा। लगभग 21 प्रैक्टिस सेट आपको हम इस सीरीज में कराने वाले हैं, तो ध्यान रखिएगा दृष्टि से रिलेटेड। अब बाकी आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या Education Classes Ramu के नाम से सर्च करिएगा, हमारा Telegram चैनल आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पर इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए आज का हमारा प्रैक्टिस सेट वन, और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इस प्रैक्टिस सेट में हमने 30 क्वेश्चन नहीं रखे हैं। 30 क्वेश्चन इसलिए नहीं रखे हैं कि एक है मैथ और एक है रीजनिंग, क्योंकि मैथ अगर रीजनिंग की हम प्रश्न कराने लगेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसीलिए हम सिर्फ स्टैटिक जीके और करंट अफेयर के जितने भी प्रश्न दिए गए हैं वही प्रश्न मिलाकर मैंने इसमें सम्मिलित किया हूं। तो आपको पता होगा कि 120 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से 30 घटा देंगे तो बचा 90 क्वेश्चन जो है हम आपको इस प्रैक्टिस सेट में कराने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा और टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलिएगा, क्योंकि पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेगा। चलिए प्रश्न नंबर पहला है कि भारत सरकार द्वारा 1919 में आईएलओ के वाशिंगटन सम्मेलन में मजदूरों के प्रतिनिधित्व के रूप में निम्नलिखित में से किसे भेजा गया था। विकल्प आपके सामने है, हम विकल्प नहीं पढ़ेंगे, सीधे प्रश्न और उसके बाद डायरेक्टली उत्तर, क्योंकि कम समय में आपको इस प्रैक्टिस सेट को कराने का हमारा लक्ष्य है और डिटेल में प्रैक्टिस सेट है तो डिटेल में हम बात भी उतना नहीं कर सकते हैं। तो चलिए प्रश्न नंबर पहला का जो हमारा विकल्प सही होगा वो हो जाएगा ए वाला विकल्प, नारायण महल्लार मल्लार जोशी, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर दूसरा है कि सिक्किम सिक्किम का भारत में विलय किसने किया। विकल्प आपके सामने है, किसने किया था, तो वो करने वाले थे लॉर्ड डलहौजी, सी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर दूसरा का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा। प्रश्न नंबर तीसरा करा कि निम्नलिखित नेताओं में से किसने द्वितीय गोलमेल सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। पॉइंट ध्यान रखिएगा, नहीं लिया था। विकल्प आपके सामने है, कौन व्यक्ति है जिन्होंने द्वितीय गोलमेल सम्मेलन में भाग नहीं लिए थे। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा थोड़ा ये दब गया था। चलिए विकल्प जो हमारा प्रश्न नंबर तीसरा का सही हो जाएगा वो हो जाएगा कौन? पंडित मदन मोहन मालवीय, सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा प्रश्न नंबर तीसरा का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौथा, निम्नलिखित में से किसने 1775 ई में डिंगडिंग गुल में डिंगडिंग गुल एक स्थान है मैसूर में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की थी? किसने की थी 1775 में? विकल्प आपके सामने है, इसका जो उत्तर होगा वो हो जाएगा कौन? हैदर अली, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पांचवा, नैरेटिव मैरिज एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? विकल्प आपके सामने है, इसका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा 1872 में, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छठवां, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है, वो आपको बताना है कि इसमें से सुमेलित कौन सा नहीं है। तो देखिए इसमें जो हमारा विकल्प डायरेक्टली सही हो जाएगा सांप्रदायिक निर्णय, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। 1933 में ये जो है नहीं लाया गया था, एक वर्ष पहले 1932 में लाया गया था, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सातवां, आई I N A, चलिए I N A के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था, ध्यान रखिएगा I N A के अधिकारियों पर मुकदमा चलाया गया था कौन से जगह पर? चलिए विकल्प आपके सामने है, कौन से जगह पर I N A के अधिकारियों के मुकदमा चलाया गया था वो आपको बताना है। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा लाल किला, जो फेमस है, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। दिल्ली में है लाल किला मुकदमा के नाम से वो फेमस है। I N S के जो सदस्य थे उन पर जो ये मुकदमा चलाया गया था, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठवां सुमेलित करता करना है, चलिए सुमेलित करना है प्रश्न नंबर आठ को, और इसका आगे विकल्प दिया है, हाँ दिया है। चलिए इसमें आपको सुमेलित करना है कि इलाहाबाद की संधि कब हुई थी, उसके बाद मंगलौर की संधि कब हुई थी, सालबाई की संधि और मद्रास की संधि कौन सी हुई थी। तो आपको बताना है कि बक्सर के युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि हुई थी, इससे आप जोड़ लीजिएगा। अब डायरेक्टली आप चलिए एक ही जब आपको पता चले तो चौथे के साथ देखिए दो विकल्प में है, ए वाला में चार है और बी सी वाला में चार है। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, आप मिला लीजिएगा, सी वाला ही विकल्प इसका सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर नौ, प्रश्न नंबर नौ कह रहा है कि मुस्लिम लीग और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच राजनीतिक गतिविधियों को दूर करने के लिए सी आर फार्मूला किसने लाया बनाया था? सी आर फार्मूला बहुत फेमस है, किसने बनाया था वो आपको बताना है, विकल्प आपके सामने है। उत्तर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा सी राजगोपालाचारी, तो वही सी आर फार्मूला कहलाता है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस, the rise and growth of economics nationalism in India के लेखक कौन है वो आपको बताना है। बहुत फेमस पुस्तक है the rise and growth of economics national nationalism in India, इसके जो लेखक हैं वो हो जाएंगे विकल्प हमारा डी वाला विपिन चंद्र, डी वाला दसवां का हमारा विकल्प जो है सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, वो फेमस पुस्तक है। प्रश्न नंबर ग्यारह है कि निम्नलिखित में से किसने प्रथम गोलमेल सम्मेलन में भाग लिया था? चलिए इसमें से चारों विकल्प में से कौन एक व्यक्ति है जो प्रथम गोलमेल सम्मेलन में भाग लिया था? तो विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा एम ए जिन्ना जो है उन्होंने भाग लिया था, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर ग्यारह का। प्रश्न नंबर बारह है कि किस वर्ष कांग्रेस द्वारा स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन का अनुमोदन किया गया था? किस वर्ष किया गया था? तो डी वाला विकल्प 1905 में किया गया था, फेमस है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर तेरह है कि किस वर्ष सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था? किस वर्ष दिया था वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तेरह का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा ए वाला विकल्प उन्नीस सौ उनतालीस में हरिपुर अधिवेशन हुआ था तो उसमें इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर चौदह, भगत सिंह को किस मामले में मृत्युदंड दिया गया था वो आपको बताना है, किस मामले में मृत्युदंड दिया गया था। विकल्प जो हमारा इसका सही हो जाएगा वो हो जाएगा लाहौर षड्यंत्र मुकदमा से रिलेटेड, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, बहुत फेमस है, ध्यान रखिएगा। चौदह का बी वाला विकल्प। इकतीस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को इनको फांसी दी गई थी, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा उन्नीस सौ तेईस में गठित पार्टी का नाम क्या है वो आपको बताना है। कौन सी? तो स्वराज पार्टी, सी वाला विकल्प पंद्रह का सही हो जाएगा, सबको पता है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित में से किस वंश के शासकों को पुराणों में श्री परिवर्त परवर्तीय कहा जाता है? बहुत एशियंट हिस्ट्री से क्वेश्चन है, कौन सा विकल्प इसमें सही होगा? तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, इच्छवांसुक जो है ये सही हो जाएगा, बी वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्रह, मौर्य काल में एग्रोनोइम अधिकारी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित होते थे? किस क्षेत्र से संबंधित होते थे? तो वो है मार्ग निर्माण से रिलेटेड। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो है ये एशियन हिस्ट्री से, मतलब पुरानी हिस्ट्री से ज़्यादातर क्वेश्चन जो है यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है। कारण क्यों है कि क्योंकि वहाँ पर जब आप सिलेबस देखेंगे तो वहाँ पर सामाजिक अध्ययन भी दिया गया, सामाजिक विज्ञान भी दिया गया है, इसीलिए यहाँ पर ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिल रहे हैं सिलेबस के ही अकॉर्डिंग, तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर अठारह है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातात्विक ने पहली बार भीमबेटका गुफा को देखा और उसके शैल चित्रों को प्रागैतिहासिक महत्व को खोजा था? तो किसने खोजा था? अठारह का जो हमारा विकल्प सही हो जाएगा वी एस वाक वाकणकर जी हैं, ध्यान रखिएगा, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उन्नीस, उन्नीस सौ सोलह सौ सतासी में जब औरंगजेब ने गोलकुंडा किले पर अधिकार किया उस समय गोलकुंडा का शासक कौन था वो आपको बताना है। विकल्प आपके सामने है उन्नीस का। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो है अब्दुल हसन कुतुब शाह जी थे, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा उन्नीस का, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बीस है कि निम्नलिखित में से किस मुगल कालीन नहर का निर्माण फिरोज शाह की रजब वाह को पुनर्जीवित कर के किया गया किस नहर को किया गया वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 20 का विकल्प जो हो जाएगा सहाब नहर, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 21, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र है वो आपको बताना है कि कौन सा, विकल्प के अकॉर्डिंग ही बताना है कौन सा संघ राज्य क्षेत्र है यानी केंद्र शासित प्रदेश है। प्रश्न नंबर 21 का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, सी वाला विकल्प लद्दाख, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 22 से, निम्नलिखित में से किस वाद में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत निजता को मूल अधिकार मानता माना गया? निजता को मूल अधिकार किसने माना अनुच्छेद 21 के तहत, कौन सी समिति थी? तो वो थी के एस पुट्टास्वामी समिति। बी वाला, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 23, प्रश्न नंबर 23 कह रहा है कि किसी राजनीतिक दल को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है यदि, कब दी जाती है? जब वो 8% वोट प्राप्त कर लेती है तब। कहा कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? तो वो सी वाला, जब वो राज्य में या तो लोकसभा या अथवा विधानसभा चुनाव में 8% वोट प्राप्त कर लेती है तब उसको क्षेत्रीय राज्य दल का दर्जा दिया जाता है। ध्यान रखिएगा, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 24 है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई है, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 24 का विकल्प जो इसमें से सही होगा, संघीय न्यायालय की बात हो रहा है, 24 का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 25 से, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद के सृजन एवं उत्पादन की प्रक्रिया का वर्णन है? विधान परिषद, ध्यान रखिएगा, पॉइंट ध्यान रखिएगा। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा बी वाला विकल्प, अनुच्छेद उन एक सौ उनहत्तर जो है वो विधान परिषद से रिलेटेड है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है, वो आपको बताना है। फेमस भी है, कौन सा सबसे बड़ा कार्यक्रम है? तो वो है मनरेगा। ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, ग्रामीण रोजगार से रिलेटेड। प्रश्न नंबर 27 है कि भारत में निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से किस पंचवर्षीय किसका मुख्य ध्येय संपोषणीय समृद्धि था पंचवर्षीय योजनाओं में से? प्रश्न नंबर 27 का जो हमारा विकल्प सही होगा वो 12वीं पंचवर्षीय योजना थी, उसका डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28 है कि किस वर्ष में भारत सरकार द्वारा चौदह बड़े निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, वो किस सन में किया गया था, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 28 का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये वाला विकल्प जो सही हो जाएगा। बहुत फेमस क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 29 है कि हरित क्रांति का संबंध किससे है, तो सबको पता है खाद्यान्न उत्पादन से, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। जो प्रश्न सरल होगा उस पर हम कम समय देंगे, बाकी जो चुनौतीपूर्ण प्रश्न होंगे उसमें आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा समय हम दे सकते हैं। प्रश्न नंबर तीस है कि निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा पारंपरिक रूप से इलायची एवं काली मिर्च का प्रमुख उत्पादक राज्य है? कौन सा राज्य है? तो वो जो हो जाएगा हमारा कौन सा राज्य? केरल राज्य। मसालों के लिए फेमस है, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकतीस है कि ब्राजील में विशाल काफी बागानों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो उसको ब्राजील में कहा जाता है फेजेंडा कहा जाता है। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बत्तीस है कि रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? प्रश्न नंबर बत्तीस का रहा है, विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा उन्नीस सौ छियानवे में, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तैंतीस है कि वर्षा की मात्रा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? विकल्प आपके सामने है कि वर्षा की मात्रा जो है किस पर निर्भर करती है, तो वायुमंडल में आर्द्रता पर, और आर्द्रता का मतलब होता है वायुमंडल में नमी। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौंतीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो जिम कार्बोनेट राष्ट्रीय उद्यान, ध्यान रखिएगा बी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर पैंतीस, भोपाल गैस त्रासदी का कारण क्या था? तो मिथाइल आइसोसाइनेट रिसाव, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा पैंतीस का। आगे चलते हैं, ये वही है क्या? वो अच्छा, वही पीडीएफ बन चुका है। चलिए प्रश्न नंबर छत्तीस, भारतीय संसद द्वारा वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? वो आपको बताया था, अधिनियमित किया गया, अधिनियम, अधिनियम किस वर्ष किया गया, अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, अधिनियमित किया गया था। तो बी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। छत्तीस का जो हमारा विकल्प सही होगा वो हो जाएगा बी वाला, उन्नीस सौ अस्सी में। प्रश्न नंबर सैंतीस, नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है, वो आपको बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है, नेलांग घाटी जो है किस राज्य में स्थित है, फिर पूछा जाता है कौन सा विकल्प सही होगा, तो वो हो जाएगा डी वाला विकल्प उत्तराखंड, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़तीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? चलिए कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, विकल्प आपके सामने है। देखिए ये सब हवाएं हैं, ध्यान रखिएगा हवाएं हैं, ये चलने वाली पर्वतों पर हवाएं हैं। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? सुमेलित नहीं तो बोरा पोलैंड वाली जो हवा है ये गलत है, तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतालीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है, वो आपको बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है, कौन सी इसमें चट्टान प्रणाली है जो नवीनतम प्रणालियों के अंतर्गत आती है? विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा गोंडवाना जो श्रृंखला है वो जो है नवीनतम श्रेणी में आएगा, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। अब बाकी तीनों विकल्प पुरानी श्रेणियों में आती है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चालीस, निम्नलिखित दर्रों में से किसे ऐसे होकर लेह जाने का रास्ता है वो आपको बताना। अब देखिए यहाँ पर दर्रा नहीं पूछा है, कौन सा मार्ग जोड़ता है दर्रा वो आप पूछ दिया है। तो लेह जाने के रास्ते का दर्रा कौन सा है वो आपको विकल्प में से बताना है। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा ए वाला विकल्प, जोजिला दर्रा। काफी लोग दर्रे का नाम याद कर कर सिर्फ शांत हो जाते हैं, तो अब वो चीज़ें न रखिए, जमाना के अनुसार हर चीज़ को चेंज करना पड़ता है। प्रश्न नंबर इकतालीस, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश की सत्तर प्रतिशत से अधिक काफी उत्पादित करता है भारत में? कौन सा राज्य? सबको पता होगा, कर्नाटक। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बयालीस, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन है? प्रायद्वीप वाला क्षेत्र आपको पता ही होगा, तो सबसे ऊंची चोटी आप चुन लीजिए, ऑप्शन आपके सामने है। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा अनाई मूडी, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तिरालीस, निम्नलिखित में से किस राज्य क्षेत्र में सबसे अधिक, अच्छा निम्नलिखित में से किस राज्य का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? भारत में सबसे क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो वो है राजस्थान। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं चौवालीस प्रश्न, भारत में पश्चिमी तटीय मैदान में उत्तरी भाग को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग, ध्यान रखिएगा ये पॉइंट, पश्चिमी भाग होना चाहिए, कोंकण भाग। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर चौवालीस का। प्रश्न नंबर पैंतालीस, तातीपा तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में स्थित है वो आपको बताना है। फेमस है ये तेल शोधनशाला कहाँ पर स्थित है? प्रश्न नंबर पैंतालीस का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश, ध्यान रखिएगा डी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर छियालीस, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा नहीं बदलता है? कौन सा नहीं बदलता है? तो वेग बदल जाएगा, तरंग दैर्ध्य बदल जाएगी, लेकिन आवृत्ति नहीं बदलती है। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सैंतालीस से विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, कितना वेग होता है वो आपको बताना है। तो तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है, ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर सैंतालीस का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अड़तालीस, भारत पहला व्यक्ति जिसने चंद्रमा पर अपना पैर रखा था कौन? नील आर्मस्ट्रांग, सबको पता होगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनचास, प्लूटोनियम न्यूक्लाइड जिसका जो है परमाणु क्रमांक चौरानवे है और परमाणु भार जो है दो सौ बयालीस है, में नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या पूछा है कि कितना इसका न्यूट्रॉनों की संख्या होगा, तो इसमें से इसको घटा देंगे तो ये वाला आएगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। न्यूट्रॉनों की संख्या उनके बीच का अंतर होता है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर पचास, निम्नलिखित में से किसमें सबसे ज्यादा सयानता होती है? चलिए किसमें सबसे ज्यादा सयानता होती है वही आपको बताना है, विकल्प आपके सामने है। दो ही विकल्प इसमें से सस्पिशन कर रहे होंगे, वो हो जाएगा डी वाला, शहद वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा, सबसे ज्यादा सयानता होती है शहद में, पचास का डी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन सा उष्मा का सबसे कुचालक है। कुचालक पूछा है, कौन सा विकल्प सही होगा, तो वो हो जाएगा बी वाला विकल्प, सीसा जो है उष्मा का कुचालक होता है। प्रश्न नंबर बावन, प्रश्न नंबर बावन कह रहा है कि यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व कौन कौन से हैं वो आपको बताना है प्रश्न नंबर बावन का। तो देखिए यूरिया में कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन भी, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन भी होता है। मात्राएं कम बेसी हो सकती हैं, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तिरपन। प्रश्न नंबर तिरपन कह रहा है कि बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या होती है कितना, वो आपको बताना है बेंजीन में। बेंजीन में तिरपन का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा बारह और तीन होती है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर चौवन, रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है? एक विधियां होती है, कई कई विधियां होती है पृथक करने करण करने की, तो उसी में से पूछ रहा है कि रेत और नेफ्थलीन अगर मिश्रण है तो उसको कैसे अलग किया जा सकता है। प्रश्न नंबर चौवन यही बात कर रहा है। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा कौन सी विधि से प्रश्न नंबर चौवन कर रहा है, वो हो जाएगा हमारा ऊर्ध्वपातन विधि से। ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। और नेफ्थलीन जो है ना ऊर्ध्वपातन का सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण भी है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। काफी सरल था, लेकिन जब आप उदाहरण पता रहेगा ना तो आप उत्तर आसान से ढूंढ लेंगे। अमोनिया भी हो सकता है अगर मिश्रण में रहेगा तो, ए, ए, वो कपूर भी हो सकता है, लेकिन नेफंदी नेफ्थलीन जो है ये ऊर्ध्वपातन का फेमस उदाहरण है। ए वाला विकल्प चौवन का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर पचपन, एक घोल का पीएच तीन से छः तीन से छः बदलता है तो इसमें H plus ion की सांद्रता क्या बदलेगी? तो एक हजार गुना कमी हो जाती है, ध्यान रखिएगा, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छप्पन, पेट्रोल तथा डीजल में अधूरे जलन जलने से उत्पन्न होता है। कौन सी गैस उत्पन्न होती है जब पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से होती है? तो वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर संतावन, चूने का पानी किसके द्वारा दूधिया में हो जाता है परिवर्तित? तो किसके द्वारा? कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, CO2 जिसको कहते हैं। संतावन का बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठावन है कि ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम द्वारा बदला बदल दिया जाता है? ग्लूकोज को किसके द्वारा बदल दिया जाता है एथिल अल्कोहल में? तो लाई ए, कौन से एंजाइम द्वारा? जाइमेज एंजाइम होता है ना, उसके द्वारा। सी वाला अंठावन का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उनसठ, पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले की सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है? मतलब किस चीज फिल्टर पेपर जो यूज किया होता है उस पर क्या लिपा होता है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर उनसठ का विकल्प जो हमारा सही होगा पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, ध्यान रखिएगा, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर साठ है कि दूध किसका अच्छा स्रोत नहीं है? ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, किसका अच्छा स्रोत नहीं है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर साठ का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा सी वाला विकल्प। विटामिन सी का विकल्प, विटामिन सी जो है अच्छा स्रोत नहीं है दूध, चीजें ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर इकसठ, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो सबको पता है सात रंग होते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बासठ, निम्नलिखित में से कौन घोंसला बनाने वाली पक्षी है? कौन सी घोंसला बनाने वाली पक्षी है? विकल्प आपके सामने है। सीटेट में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। ए वाला विकल्प सही हो जाएगा गौरैया। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तिरसठ, बिहार शिक्षक भर्ती के लिए फेमस प्रश्न, इंपोर्टेंट लगा लीजिएगा। छठ पर्व कब मनाया जाता है? सबको पता है कि छठ बिहार का फेमस त्यौहार है, लेकिन कब मनाया जाता है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तिरसठ का विकल्प जो हमारा सही होगा चैत्र और कार्तिक मास में, ये वाला विकल्प तिरसठ का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर चौसठ, सिखों के पूजन स्थल को कहा जाता है, क्या कहा जाता है सिखों के पूजन स्थल को? तो गुरुद्वारा कहा जाता है। सी वाला विकल्प चौसठ का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर पैंसठ है कि निम्नलिखित में से कौन एक दांत का प्रकार नहीं है, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर पैंसठ का कौन एक दांत का प्रकार नहीं है? चार प्रकार होते हैं, इसमें से फीमर जो एक हड्डी है तो वो दांत का प्रकार में आएगा नहीं, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छाछठ, निम्नलिखित में से कौन सा जिला बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है, वो आपको बताना है। बिहार के सबसे पूर्वी भाग में, हालांकि मैं बिहार से रिलेटेड जो है उसकी स्थिति, उससे रिलेटेड जिले, उसमें क्या क्या फेमस हैं, उनसे रिलेटेड मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो आपको बताऊं, वीडियो लेकर आऊं, कोशिश रहेगी, जरूर ही कोशिश करूंगा कि लेकर आऊँगा। बाकी चीज़ें आप प्रश्न के अकॉर्डिंग उत्तर मारने की कोशिश करिएगा, नहीं आपको पता तो बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो है बिहार की भौगोलिक स्थिति से रिलेटेड आप वीडियो खोजकर जरूर देखिएगा, ताकि उससे आपको जानकारी मिल सके बिहार के बारे में, क्योंकि बिहार में फॉर्म आया है तो बिहार की भर्ती है तो बिहार से क्वेश्चन तो बनने ही बनने हैं। तो सबसे पूर्वी जिला आपको बताना है कौन सा सही हो जाएगा, कटिहार जिला। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा छाछठ का। यहीं से गंगा नदी बाहर निकलती है बिहार से, तो ये भी ध्यान रखिएगा। सड़सठ, किस किस देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ी है? देश से पूछा है तो नेपाल, सात सौ उनतीस किलोमीटर जुड़ी है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर अड़सठ, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में बिहार का क्रम कौन सा है, वो आपको बताना है। वर्तमान स्थिति में बताना है कि कौन से क्रम पर है क्षेत्रफल की दृष्टि से। बारहवां स्थान है, ध्यान रखिएगा, और जनसंख्या के स्थान, जनसंख्या की दृष्टि से तीसरे स्थान पर है और क्षेत्रफल से बारहवां स्थान, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर सिक्सटी नाइन उनहत्तर है कि बिहार में लाल व पीली मृदा का क्षेत्रफल है। इससे भी रिलेटेड मैं वीडियो लेकर आऊँगा बिहार में, तो मिट्टियाँ कितने प्रकार की पाई जाती है, किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है, वो भी लेकर आऊँगा, एकदम मैप वाइज बताने की कोशिश करूंगा। उनहत्तर का जो हमारा विकल्प सही हो जाएगा वो हो जाएगा गया। डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। लाल एवं पीला मिट्टी जो होता है इसी क्षेत्र में पाई जाती है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्तर। सत्तर है कि ताल की मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त मानी जाती है, वो आपको बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है bpsc का। ताल की मिट्टी जो है किस फसल के लिए उपयुक्त मानी जाती है, तो वो होती है रबी की फसल के लिए। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकहत्तर, खादर। खादर जो है नवीन जलोढ़ मिट्टी, मतलब जलोढ़ मिट्टी का एक टाइप होता है, उसमें ये खादर जो मिट्टी होती है वो जलोढ़ मिट्टी के टाइप में आती है। वो पूछ रहा है कि खादर मिट्टी किस विस्तार में पाई जाती है बिहार में, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर इकहत्तर का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा सहरसा और पूर्णिया वाला जो क्षेत्र है ना वहां पर पाया जाता है। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बहत्तर है कि बिहार में मानसून का आगमन होता है कब, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर बहत्तर का। तो आगमन की बात करें तो मध्य जून में जो है बिहार में मानसून का आगमन हो जाता है। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तिहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुहा के पास गंगा में मिल जाती है? नदी से भी रिलेटेड मैप वाइज वीडियो लेकर आऊंगा, ध्यान रखिएगा कहाँ पर कौन सी नदी मिलती है, कौन सी नदी किस क्षेत्र से आती है, इसके बारे में भी बात करूंगा। तो फतुहा में मिलने वाली जो नदी होती है वो पुनपुन नदी होती है, ध्यान रखिएगा। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, पुनपुन नदी फतुहा में मिलती है, दक्षिण से दक्षिण से आती है और गंगा नदी में मिल जाती है। प्रश्न नंबर चौहत्तर, त्रिवेणी नहर किस नदी पर स्थित है, वो आपको बताना है। त्रिवेणी बांध कह सकते हैं, त्रिवेणी नहर, त्रिवेणी बांध से ही त्रिवेणी नहर निकली हुई है। किस नदी पर है, तो गंडक नदी पर है। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। भैंसा लोटन में है ये बांध। प्रश्न नंबर पचहत्तर, निम्नलिखित नहर प्रणालियों में से किस से बिहार के क्षेत्र की सिंचाई होती है, वो आपको बताना है। किस से बिहार के क्षेत्र में सिंचाई होती है वो आपको बताना है। पचहत्तर का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा त्रिवेणी नहर से, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 106। अब हो सकता है कि करंट अफेयर से रिलेटेड अब क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जितने भी क्वेश्चन होंगे। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है, तो 21 फरवरी को, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 107 कह रहा है कि भारत की पहली किसान रेल निम्नलिखित में से किस दो स्टेशनों के बीच अपनी यात्रा प्रारंभ की थी, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 107 का। तो देवलाली से महाराष्ट्र में है, दानापुर बिहार में पड़ता है, वहां के तक चलाई गई थी किसान रेल। बी वाला विकल्प 107 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 108 सुमेलित करना है, चलिए सूची वन को सूची टू से मिलाना है। प्रश्न नंबर 108 कह रहा है, प्रश्न नंबर 108 कह रहा है। चलिए सूची वन सूची टू को मिलाना है। देखिए थॉमस कुक जो है टूर और ट्रेवल कंपनी से रिलेटेड है, तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, पहला का चौथा। उसके बाद जो है ग्रेट थनबर्ग जो है पर्यावरण कार्यकर्ता से रिलेटेड है। इसका जो विकल्प सही हो जाएगा, डायरेक्टली मार देते हैं विकल्प डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, आप इसमें मिला लीजिएगा। थॉमस बुक इससे रिलेटेड है और ग्रेथ बर्थ जो है पर्यावरण कार्यकर्ता से रिलेटेड है, बाकी और विकल्प मिला लीजिएगा। चलिए, उषा, डॉक्टर उषा किरण जो है वो भारत भारती सम्मान की विजेता हैं और कैरी लैम जो है ये हांगकांग की एक राजनीतिक राजनीतिक राजनीतिज्ञ हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 109, भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है वो आपको बताना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान। प्रश्न नंबर 109 विकल्प जो हो जाएगा ये मैसूर मैसूर में स्थित है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 110 और महत्वपूर्ण प्रश्न, डिंग एक्सप्रेस क्या है? चलिए विकल्प आपके सामने है, डिंग एक्सप्रेस क्या है वो आपको बताना है। तो ये एक नाम है, ध्यान रखिएगा, हिमा दास को डिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 111, the accidental prime minister पुस्तक के लेखक कौन है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 111 का तो संजय बांगरू जो है वो है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 112, नॉर्मन बोरलॉग को किस क्षेत्र में नोबेल प्राइज मिला है वो आपको बताना है। तो किस क्षेत्र में मिला है? कृषि के क्षेत्र में, ए वाला विकल्प 122, औषधि, कृषि, चिकित्सा, औषधि क्षेत्र पूछा है ना, क्षेत्र पूछा है। अशांति के क्षेत्र में जाइएगा, डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, क्योंकि कृषि में तो योगदान था ही, लेकिन जो नोबेल प्राइज दिया जाता है वो एक तरह का कुछ लिमिटेड क्षेत्र होते हैं, तो इसीलिए सी वाला डी वाला विकल्प शांति के क्षेत्र में जाइएगा। इसमें उत्तर भी डी वाला ही दिया है 112 का, आप जांच लीजिएगा अगर उस पर सस्पिशन होगा तो। प्रश्न नंबर 113, सबके लिए सतत ऊर्जा दशक पहल है, सबके लिए सतत ऊर्जा दशक पहल किसने शुरू किया है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 113 का तो भारत ने शुरू किया है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 113 का। प्रश्न नंबर 114 है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, कौन सुमेलित नहीं है? तो सीधा सा इसमें विकल्प सी वाला दिख रहा है कि तमाशु निषेध दिवस जो है कब मनाया जाता है, 31 मई को मनाया जाता है, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। सुमेलित नहीं है वो पूछा है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 155, ढोला सदिया पुल निम्नलिखित की लंबाई कितनी है वो आपको बताना है। 115 का 9.15 किमी लंबा है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 116 है कि आंतरिक सुरक्षा अकादमी अवस्थित है वो आपको बताना है। आंतरिक सुरक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? तो माउंट आबू में स्थित है, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। 116 का ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ सत्तर सत्रह है कि पुस्तक कारगिल टर्निंग द टाइड लिखी है, किसने लिखी है वो आपको बताना है। 117 का विकल्प जो होगा मोहिंदर पुरी ने लिखे हैं, वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 118 है कि निम्नलिखित में से कौन the problems of the fast Far East नामक पुस्तक के लेखक हैं? The problems of the Far East नामक पुस्तक के लेखक कौन है वो आपको बताना है। तो कर्जन जो थे वो थे, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, the problem of the Far East के लेखक। प्रश्न नंबर 119, ओजोन दिवस जो है 16 सितंबर को मनाया जाता है, सबको पता है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 120 है कि the man who divided India पुस्तक के लेखक थे, कौन थे? The man who divided India पुस्तक के लेखक कौन थे वो आपको बताना है। तो रफीक जकार जकारिया जो है, सी वाला विकल्प जो इसका सही हो जाएगा, रफीक जकारिया, ध्यान रखिएगा सी वाला विकल्प। तो लगभग हमने एक नब्बे क्वेश्चन जो है इसमें कर लिए। आपको पता होगा कि बीच में जो है मैथ के और रीजनिंग के क्वेश्चन दिए गए थे तो उसको हमने इसमें से हटा दिया था। बाकी आपका कितना प्रश्न सही हुआ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगे तो भी आप बताइएगा, नहीं तो अगर आपको कोई दिक्कत इससे होगी वीडियो में, मतलब वीडियो में बनने से कोई दिक्कत होगी तो वो भी आप बताइएगा, उसमें हम ज़रूर चेंज करने का प्रयास करेंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही, thank you.